Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी लाइफ में मस्त होंगे। आप सभी को प्रणाम, नमस्ते। तो चलिए vlog शुरू करते हैं। अभी आज जो है ना ब्रेकफास्ट बनाते बनाते चलिए आप लोगों से बात करेंगे, क्योंकि पूरे दिन यहाँ गाना वाना बज रहा है। फिर से 26 जनवरी था ना, तो बस जब भी कोई भी ओकेशन हो तो यहाँ हमारे एरिया में इतने तेज़ से लाउड स्पीकर में गाना बजने लगता है कि बस कॉपीराइट आने की वजह से कुछ करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो चलिए जल्दी जल्दी किचन में खाना बनाते हुए बात करूंगी और इसके बाद आज शाम को लाइव आने का भी सोच रही हूँ, तो शाम को लाइव में भी आप लोगों से मिलेंगे। तो चलिए जल्दी से चलते हैं किचन में, खाना बना रहे हैं। खाना मतलब नाश्ता बना रहे हैं। अभी सुबह सुबह का समय, नहा के आई हूँ, बहुत सारे कपड़े धो के, तो सर्दी भी लग रही है। चलिए जल्दी से खाना वाना बना लूँ, फिर रजाई में घुस के थोड़ी देर बैठना है, क्योंकि तो बहुत ठंड लग रही है। कपड़े वपड़े जब धोना रहता है ना तो देखिए गाना बज रहा है, कॉपीराइट आ जाएगा। चलिए किचन में जाके ही बातें करते हैं।
तो vlog शुरू करने से पहले न्यू व्यूअर्स के लिए बता दूं कि मैं हूं sarika, एक सिंगल मदर हूं और मेरे चैनल पे आपको हर रोज़ व्लॉग्स देखने को मिलेंगे। मेरी डेली लाइफस्टाइल जो कि आदि के साथ होगी, मेरे बेटे के साथ, और साथ में कभी-कभी ट्रैवल व्लॉग्स भी आप लोग देखेंगे। तो चलिए नाश्ते में क्या बना रही हूँ पहले जल्दी से वो बता देती हूँ। आज ब्रेड टोस्ट बना रही हूँ, चीज़ वाला चीज़ बटर टोस्ट, और इसके अलावा बना रही हूँ मसाला वाला maggi, जो कि मैं एकदम अपनी तरफ से बनाती हूँ। मतलब, अ, समझिए मेरी वाली maggi की रेसिपी आप लोगों को आज दूंगी। तो चलिए रेसिपी भी आज आप लोगों को यहीं पे बता देंगे। वैसे तो जनरली मैं रेसिपी कुकिंग चैनल पे आप लोगों को देती हूँ, लेकिन यहाँ भी चलिए आज बता देती हूँ, क्योंकि रूम में बैठ के एकदम बात नहीं किया जा रहा है, वो गाना वाना बज रहा है ना माइक में, इसीलिए तो किचन में ही इससे अच्छा आप लोगों के साथ आज रेसिपी शेयर की जाए। तो रेसिपी तो maggi की बहुत लोग बहुत तरह से बनाते हैं और मैं भी एक्चुअली बहुत तरह से बनाती हूँ। तो उन बहुत सारे तरीकों में से एक तरीका है जो आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कैसे बनाती हूँ। लेकिन उससे पहले हम दोनों के लिए ही मैं चीज़ वाला बटर टोस्ट बना रही हूँ और इसके अलावा बनाएंगे चाय। तो मतलब आज ना छुट्टी का दिन है ना एक्चुअली, तो हम लोग देर से ही सो के उठे हैं, फिर नहाना, कपड़े धोना, घर का काम, पूजा, ये सब करने में ना और ज़्यादा देर हो जाता है। तो मतलब ये समझिए ब्रेकफास्ट तो बन ही रहा है, लेकिन यही हम लोगों का आज का लंच होगा। तो लंच में ही समझिए हम लोग ये खाने वाले हैं, क्योंकि इतने लेट से ब्रेकफास्ट होगा तो वो लंच ही है। तो देखिए ब्रेड टोस्ट हम दोनों के लिए बन गया और अब आपको दिखाते हैं कैसे बनाती हूँ मैं maggi. देखिए सबसे पहले खूब सारा बटर ले रही हूँ, क्योंकि बटर में ही जो भी वेजेस है उसे फ्राई करूँगी। और वेजेस इसमें आप चाहें तो बहुत तरह की डाल सकते हैं, लेकिन मैं बस वही सारी चीज़ें डालूंगी जो आदि को पसंद है। देखिए मक्खन में मैंने एक हरी मिर्च को स्लिट करके डाल दिया, थोड़ा सा लहसुन डाला है क्योंकि बटर और गार्लिक जो है लहसुन उसका बहुत अच्छा फ्लेवर होता है, लेमन बटर एंड गार्लिक का। और इसके अलावा प्याज डाल रही हूँ, टमाटर डाल रही हूँ। इन सारी चीज़ों को थोड़ी देर सौते करेंगे। आप चाहें तो गाजर वगैरह, कैप्सिकम काफ़ी कुछ डाल सकते हैं। अभी सर्दियों में हरी मटर डाल सकते हैं, लेकिन मैं वही सारी चीज़ें डाल रही हूँ जो मेरा बेटा आराम से खाएगा, है ना।
तो इसके अलावा इसमें डाल दी हूँ नमक। नमक थोड़ा सा ज़्यादा रख रही हूँ क्योंकि सूपी नूडल जैसा होता है ना, उस तरह से बनाएंगे तो थोड़ा सा लिक्विड होगा। तो लिक्विड के हिसाब से तो maggi में मसाला रहता नहीं है, तो जो पानी एक्स्ट्रा जाएगा उसके हिसाब से भी नमक हमें डाल लेना है। साथ में थोड़ी देर तक सारी चीज़ों को अच्छे से सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। और इसके बाद देखिए एक चम्मच मैंने यहाँ टोमेटो सॉस डाल दिया है और आधा चम्मच के करीब रेड चिली सॉस डाल दे रही हूँ। तीखा तो आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर ही सकते हैं। हरी मिर्च भी मैंने एक ही डाली है, आप लोग चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, बढ़ा के ज़्यादा तीखा चाहिए तो। अब बस सारी चीज़ों को थोड़ा सा सौते करेंगे बटर के साथ। सोचिए सारी चीज़ें फ्राई हो रही हैं तो अपने आप में ही कितना टेस्टी होगा। साथ में खूब सारा देखिए धनिया की पत्तियां डाल दी हूँ क्योंकि धनिया की पत्तियां आदि की बहुत फेवरेट है। और लास्ट में फिर से डालूंगी धनिया की पत्तियां, तो काफ़ी सारी चॉप करके रखी हूँ। और क्योंकि दो पैकेट maggi बना रही हूँ मैं, तो दो ग्लास में इसमें पानी भी डालूंगी। तो एक ग्लास देखिए डाल दी और ये रहा दूसरा ग्लास। और इतना सारा पानी इसीलिए क्योंकि सूप जैसा बनेगा, तो सर्दियों का मौसम है ना, इस तरह से सूपी नूडल बनाएंगे ना तो बहुत टेस्टी बनता है और खाने में भी मज़ा आता है। नूडल्स भी खा लो, सूप भी पी लो, तो बहुत टेस्टी होता है। और ये देखिए maggi जो है उसे मैं क्रश करके डाल रही हूँ ताकि खाते वक्त लंबे लंबे नूडल्स आने से ना दिक्कत होता है खाने में, तो इसीलिए मैं उसे क्रश कर देती हूँ ताकि छोटे छोटी बाइट ही आएगा और वो जो लंबा लंबा सा maggi निकलता है ना तो वो थोड़ा दिक्कत नहीं होगा सूप के साथ। तो इसीलिए मैं क्रश करके डाल दी हूँ maggi दोनों पैकेट। और इसके अलावा बच गया अब दोनों मसाला, लेकिन दोनों में से अभी फ़िलहाल जो है ना एक ही मसाला मैं इसमें डालूंगी और एक जो है एकदम लास्ट में डलेगा जब गैस हम लोग ऑफ कर देंगे सारी चीज़ कंप्लीट होने के बाद। तो एक पैकेट मसाला को अच्छी तरह से मिक्स कर दी हूँ, दूसरा पैकेट मैं बस काट के रख रही हूँ, अभी नहीं डालूंगी। इसका इस्तेमाल जैसा कि मैंने बताया इसको बाद में डालेंगे। तो जैसे ही थोड़ा सा उबाल आने लगेगा ना इसमें फ्रेंड्स, तो इसमें थोड़ा सा हम लोग और फ्लेवरफुल बनाने के लिए नींबू डालेंगे। तो गार्लिकी बटरी लेमनी, आप समझ रहे हैं, maggi बन के तैयार हो रही है। नाम अपने अकॉर्डिंग आप दे सकते हैं इसको कुछ भी। हम लोग तो लेमन बटर maggi कहते हैं इसको जब बनाते हैं। और बहुत सारे और तरीक़ों से भी मैं maggi बनाती हूँ, तो उसमें से एक तरीका ये है। और तरीके अगर आप लोगों को देखने हैं maggi के, मैं कैसे कैसे बनाती हूँ, चीज़ वाली maggi होती है, मेयो के साथ होती है, तो वो सारी रेसिपीज़ अगर आपको देखनी है कमेंट कीजिएगा, तो फिर मैं ज़रूर वो सारी रेसिपीज़ भी शेयर करूँगी। और बस जब अच्छे से बॉयल होने लग जाए तो देखिए maggi हमारी तैयार है। ज़्यादा हम सुखाएंगे नहीं क्योंकि सूपी नूडल्स बना रहे हैं ना, तो बस इसी स्टेज में हम लोग गैस को कर देंगे ऑफ। और गैस ऑफ करने के बाद एक और बड़ा सा स्कूप मक्खन का डाल देंगे। गैस ऑफ करने के बाद इसलिए कि मक्खन का भी फ्लेवर जो है ना वो बना रहेगा। पहले तो फ्राई हुआ है तो वो मक्खन का फ्लेवर जो है चला जाता है ना, तो अब देखिए बाकी जो एक पैकेट मसाला बचा था वो भी डाल दी हूँ। तो बस बन के तैयार है हमारी सूपी नूडल्स और इतनी टेस्टी होते हैं ना, बटर का फ्लेवर है, लहसुन का फ्लेवर है, नींबू है, तो ओवरऑल में बहुत टेस्टी लगती है। और गर्मा गर्म इसे खाइए, ब्रेकफास्ट के शाम के स्नैक्स में भी बच्चों को बना के दीजिए, बड़ा ही अच्छा लगता है खाने में। तो maggi हमारी बन के तैयार हो गई। अब आदि को ये देखिए कांच के बोल में सर्व करके दूंगी, क्योंकि वो ना थोड़ा शौकीन है, उसे अच्छे अच्छे से अगर सर्व करके दिया जाए तो बड़ा उसको अच्छा लगता है। तो उसको मैं दे दे रही हूँ कांच के बोल में, क्योंकि फिर बाद में वॉश भी तो मुझे ही करना होता है ना सारी चीज़ें सर्दियों में, तो उसको ही बस दे रही हूँ। और मैं तो बस ऐसे ही कोई कटोरी वगैरह में ले लूँगी अपने लिए। और इसके अलावा अभी हम बनाएंगे चाय, तो चाय की तैयारी भी कर लेते हैं। चाय भी मेरा थोड़ा अलग तरह से होता है, चलिए आज आप लोगों को वो भी दिखा देती हूँ। देखिए maggi रेडी है और अब चाय बनाने के लिए रख दूंगी। हालांकि चाय हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा चाय पीते हैं, नॉर्मल कप से बड़ा बड़ा साइज़ का आपको कप दिख रहा होगा, जैसे कॉफ़ी मग होता है ना, उस तरह की साइज़ का कप है हमारा। तो समझिए चाय तो दो कप बन रहा है, लेकिन वो दो नहीं, अगर हिसाब से देखा जाए तो चार कप चाय है। और चाय की मात्रा बहुत कम डालते हैं, दूध थोड़ा ज़्यादा डालते हैं। और क्योंकि चाय की क्वांटिटी ज़्यादा है, मैंने बोला ना, इसीलिए इतना सारा शक्कर मैं डाल रही हूँ, क्योंकि कप्स बड़े-बड़े हैं ना, अगर दो कप के हिसाब से चीनी डालूंगी तो फीका लगता है और हमें मीठा पसंद है। साथ में ये देखिए मिल्क पाउडर से बनाती हूँ, तो चीनी के बाद मैं डाल दूँगी इसमें खूब सारा मिल्क पाउडर। मतलब खूब सारा नहीं, वो हम लोगों का एक अंदाज़ है, उस हिसाब से ही डालते हैं रोज़। तो चम्मच छोटा है इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके निकल रहा है, बोल के इतनी बार डालना पड़ रहा है। लेकिन हाँ, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा वाला ही चाय पीते हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि एकदम कम डालूंगी दूध। तो खूब सारा दूध डालेंगे और चाय पत्ती थोड़ी सी कम डालते हैं, क्योंकि बहुत कड़क वाली चाय हमें नहीं पसंद है, तो थोड़ी सी लाइट ही रखते हैं हम लोग चाय को। दूध ज़्यादा होता है, शक्कर ज़्यादा होता है हमारे चाय में। तो बस अब चाय जब तक बॉयल हो जाए, ज़्यादा बॉयल भी नहीं करना है, पता है उबाल आने लगेगा ना, एक से दो उबाल आएगा, हमारा चाय भी बन के तैयार हो जाएगा। बाकी इसमें अदरक इलायची कुछ भी डालने से ना आदि को नहीं पसंद है, तो इसीलिए मैं ऐसा प्लेन ही बनाती हूँ। और जब कभी मेरी तबीयत वगैरह ख़राब हो या सिर्फ अपने लिए बना रही हूँ, तब अदरक इलायची काली मिर्च कूट के डाल के बनाती हूँ। फ़िलहाल ऐसे ही रोज़ हमारा चाय बनता है, सिंपल, सिर्फ चीनी दूध और चाय पत्ती डाल के। तो जब तक चाय में उबाल आता है तब तक मैं बस ब्रेड रख आई रूम में, और इसके अलावा maggi भी अपना वाला कटोरी में डाल रही हूँ और चाय उबलने ही वाला है तो सारी चीज़ें ले जाके रूम में रख रख के आ रही हूँ बस। और देखिए चाय में उबाल आने लगा, एक से दो बार उबाल ऐसे ही आएगा, गैस ऑफ कर दूंगी, चाय भी हमारी तैयार हो जाएगी। रेसिपी
आप लोगों से मैंने शेयर कर दी, maggi की भी, चाय की भी, कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और vlog भी जो है ना इसी के संग ख़त्म करना पड़ेगा, पता है, क्योंकि फिर रूम में जाते ही वही है ना, माइक में गाना बज रहा है बाहर, तो फिर बातें तो कुछ कर नहीं पाऊँगी, वॉइस ओवर ही करना होगा। तो इससे अच्छा है कि चाय लेके चलते हैं रूम में, आपको पूरा नाश्ता जो है वो दिखाते हैं और इसके साथ ही vlog को ख़त्म करते हैं। तो कैसा लगा है आज का vlog ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा है तो वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे आने वाले व्लॉग्स को देखने के लिए। तो आज देखिए बस यही नाश्ता दिखाते हुए vlog को ख़त्म करना पड़ रहा है, क्योंकि ये गाना वाना बज के हो गई है बड़ी मुसीबत मुझे, दिन भर मैं कुछ नहीं कर पा रही हूँ वीडियो शूट, क्योंकि इतना तेज़ गाना बज रहा है। तो देखिए maggi जो है ना बहुत अच्छी बनती है, आप लोग ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और हमें फीडबैक दीजिएगा। चलिए कल मिलती हूँ फिर एक नए vlog के साथ, आज के लिए यहीं तक, बाय बाय।